आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन से किसी नंबर पर call nahin lag raha hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो अगर आपके फ़ोन से किसी नंबर पर call nahin lagta hai तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा SIM card and mobile network, इस पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट फॉर कॉल्स। अपना वो सिम कार्ड सेलेक्ट करना है जिसमें कि आपका बैलेंस होगा, रिचार्ज होगा। जैसे कि अगर सिम वन में रिचार्ज है तो सिम वन सेलेक्ट करिए, सिम टू में रिचार्ज है तो सिम टू सेलेक्ट करिए और उसके बाद अपनी उस सिम पर क्लिक करिए जिसमें आप कॉलिंग यूज़ करते हैं, यानी कि जिस सिम को आप कॉलिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं जिससे आपका call nahin lag raha hai. तो जैसे कि सिम वन से हमें ये प्रॉब्लम आ रही है तो सिम वन पे क्लिक करेंगे। अगर आपको सिम टू से प्रॉब्लम आ रही होगी तो आप सिम टू पर क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद एक ऐसा ऑप्शन आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ऑप्शन आएगा रीसेट, इस पे क्लिक करिए और reset default APN settings completed आपको शो हो जाएगा। उसके बाद बैक आइए, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पे क्लिक करके अगर आपका टू जी सेलेक्ट है, थ्री जी सेलेक्ट है तो प्रेफर एल टी ई सेलेक्ट करिए, या फिर आपके फ़ोन में फोर जी के नाम से हो सकता है ये ऑप्शन। उसके बाद बैक आइए, एक ऑप्शन आपको मिलेगा मोबाइल नेटवर्क, इस पे क्लिक करके बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये चालू होगा यानी कि ऑन होगा, तो इसे बंद करिए। उसके बाद नेक्स्ट करिए, ओके करिए। अब सर्चिंग कंप्लीट होने के बाद ऑटोमेटिकली आपका सिम कार्ड सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप इसे यहाँ से चालू करिए। अब उसके बाद बैक आ जाइए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा यूज़ वोल्टी ई, इसे चालू करिए। इसे ऑन करने के बाद बैक आ जाइए और उसके बाद आपको फिर से बैक आकर सेटिंग्स में फ्लाइट मोड को चालू करना होगा। तो यहाँ से आपको फ्लाइट मोड या फिर एरोप्लेन मोड मिलेगा, इसे ऑन करिए और उसके बाद आप इसे बंद करिए और उसके बाद बैक आइए और अब ऊपर आपको मिलेगा सर्च का ऑप्शन, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक आएगा reset WiFi mobile network and Bluetooth, या फिर एक ऑप्शन आपके फ़ोन में आएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद जिस सिम से प्रॉब्लम आ रही होगी वो सिम कार्ड सेलेक्ट करके नीचे रीसेट पर क्लिक करके अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करिए, ओके करिए। उसके बाद आपके फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। तो नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करिए और हमने ऑलरेडी कर लिया है तो बैक आते हैं। अब ये सब सेटिंग्स करने के बाद आपको अपने फ़ोन को बंद करके चालू करना होगा, यानी कि रीस्टार्ट करना होगा। और रीस्टार्ट करने के बाद अपनी सिम में बैलेंस या फिर अपनी आउटगोइंग वैलिडिटी चेक करिए। हो सकता है रिचार्ज की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही होगी और ये सब सेटिंग्स चेक करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और अब आपके फ़ोन से कॉल लगना शुरू हो जाएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।